लीजिए, सर्दियों का स्पेशल muli का ज़बरदस्त रेसिपी आज मैं शेयर करने जा रही हूँ। साथ ही साथ इसके पत्ते की भी रेसिपी बनाना बताऊँगी। इतना टेस्टी ये रेसिपी आपका बन करके तैयार होगा, जिसके आगे अचार, पूरी, पराठा सब आपको फीके लगेंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। Welcome back to anshu ka pakwan। दोस्तों, आज की रेसिपी और मेरी मेहनत आप सभी को अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिल्कुल ताज़ा ताज़ा और फ्रेश muli हमें लेना है और muli ke patte को हमें पहले कट करके साइड में रखना है। इसका इस्तेमाल भी करना है, पत्ते को हमें फेंकना नहीं है। तो चलिए फ़िलहाल मैं इसे रख देती हूँ साइड में, आगे मैं बताती जाऊँगी। वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक बिना स्किप किए हुए। चलिए अब मैं यहाँ पे muli को अच्छी तरह से पील कर ले रही हूँ। muli को हमें यहाँ पे अच्छे से छील लेना है। आप इसे एक बार वॉश कर लीजिएगा। उसके बाद इसके छिलके को चाहे तो हटाएँ या फिर छिलके छीलने के बाद भी आप वॉश कर सकते हैं। बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट को हमें कट करके साइड में रख देना है। तो चलिए अब muli ke patte को भी देख लेते हैं। देखिए इसके जो मोटे साइड के डंठल होंगे ना, उसे तोड़ करके हमें अलग कर देना है और बिल्कुल नाजुक वाले जो डंठल होते हैं उसका इस्तेमाल करना है। चाहे तो आप पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे ले लेना है ग्रेटर। ग्रेटर के मोटे वाले साइड से muli को हमें यहाँ पे ग्रेट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे muli को पहले ग्रेट कर ले रही हूँ। बिल्कुल अच्छी तरह से muli को ग्रेट करके लेना है। दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी आज की रेसिपी अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। चलिए अब मैं muli को अच्छी तरह से ग्रेट कर ली हूँ। देख रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से muli को हमें ग्रेट कर लेना है। अब उसे साइड में रखना है। अब हमें यहाँ पे muli ke patte को भी यहाँ पे चॉप करना है। तो पत्ते को आप अच्छी तरह से पहले वॉश कर लीजिएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे muli के डंठल के साथ ही इसके पत्ते को चॉप कर लेना है। तो मैंने क्या बोला दोस्तों कि अगर डंठल ज़्यादा मोटा नहीं होगा तो आप उसके साथ भी यहाँ पे muli ke patte को चॉप कर सकते हैं। चलिए अब मैं muli में ही इसे भी डाल ली हूँ चॉप करके। अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। हमें यहाँ पे एक बाउल लेना है, कोई भी आप बाउल ले लीजिएगा। उसमें हमें डाल लेना है muli को और muli ke patte को निचोड़ करके। इसका जो एक्स्ट्रा पानी होगा ना वो निकल जाएगा। इस तरह से पानी को हमें यहाँ पे निचोड़ करके डालना है इस बाउल में। पानी के साथ हमें इस रेसिपी को नहीं बनाना है। तो चलिए पहले मैं इसके पानी को निचोड़ ले रही हूँ क्योंकि इसमें पानी बहुत ज़्यादा छोड़ता है muli में और muli ke patte में। तो इसके पानी को आप निचोड़ करके लीजिएगा और इस पानी को आपको फेंकना नहीं है, इसे साइड में रख लीजिए, ज़रूरत पड़ेगा तो इसका भी इस्तेमाल करेंगे। चलिए अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ एक प्याज। तो मैं यहाँ पे एक प्याज ले ली हूँ छोटे साइज़ का चॉप करके। प्याज डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिएगा। फिर हमें यहाँ पे एक हरी मिर्च डाल देनी है चॉप करके। हाफ टी स्पून मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दी हूँ।
उसके बाद हमें यहाँ पे डाल लेना है अमचूर का powder, half teaspoon dry mango powder. फिर इसे भी डालने के बाद हमें यहाँ पे थोड़ा सा डाल लेना है अजवाइन और कलौंजी। उसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डाल ली हूँ। अब मैं यहाँ पे स्वादानुसार नमक डालूँगी। तो चलिए मैं स्वादानुसार यहाँ पे नमक डाल ली हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे डालना है चावल का आटा। आप चावल के आटा के जगह पे बेसन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चावल का आटा मैंने एक कप लिया है, पर थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक बैग पूरा नहीं डालना है इसमें। और चावल का आटा डालने के बाद पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ा तो फिर से थोड़ा सा आटा डाल लेंगे, पर हमारे समझ से इतने ही आटा हमें लगे हैं। तो आधा कप मैंने यहाँ पे चावल का आटा का इस्तेमाल किया है, बचे हुए आटा को मैं रख दूँगी। देखिए अगर आपको इस तरह से थोड़ा सा कम लगे बाइंडिंग तो आप थोड़ा सा चावल का आटा फिर से डाल सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे मक्के का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, देख रहे हैं कुछ इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। अगर ये आपको थोड़ा सा हार्ड लग रहा हो तो आप इसमें muli के जो पत्ते के पानी हमने निकाले हैं ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा छींटे डाल सकते हैं। अब ये एक्स्ट्रा आटा को हमें साइड में रख देना है, इसका इस्तेमाल अब हमें नहीं करना है। तो चलिए अब इसमें एक ऐसी चीज़ डालेंगे जिससे हमारा ये muli का जो नाश्ता है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो एक चम्मच हमें गर्मा गर्म इसमें घी डाल देना है। आप घी की जगह पे तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो muli का ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनेगा अगर गर्म तेल या घी डालेंगे तो। अब हमें एक पैन में डाल लेना है तेल गर्म होने के लिए। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो हाथों में थोड़ा सा पानी लगा लीजिएगा। उसके बाद इस बैटर में से हमें उठाना है जो हमने अभी बनाकर तैयार किया था। बिल्कुल अच्छी तरह से हाथों से इसे लेना है और राउंड राउंड करते हुए गरम तेल में डालना है। तेल जब आपका अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा ना तभी ये डालिएगा, फ्लेम को लो कर दीजिएगा। उसके बाद बैटर में से छोटे-छोटे साइज़ के उठाने हैं बॉल्स टाइप से और इसमें डालते जाने हैं। तो चलिए अब मैं इसे अच्छी तरह से डाल करके फ्राई कर लूँगी। तो देखिए तेल हमारा थोड़ा सा कम गर्म था इसीलिए इसमें झाग उठने लग रहे हैं, पर आप तेल को अच्छी तरह से हाई फ्लेम पे गर्म कीजिएगा। उसके बाद फ्लेम को लो करते हुए इसमें डालना है और मीडियम फ्लेम पे इसे उलट पुलट करके अच्छी तरह से क्रिस्पी करारी हमें यहाँ पे फ्राई कर लेना है। दोस्तों muli का आज मैं पकौड़ा बना रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ऊपर से जितना ये क्रिस्पी रहता है ना अंदर से उतना ही सॉफ्ट रहता है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा आपको भी खाने में। आप लोग भी muli के इस टेस्टी से नाश्ते को ज़रूर बनाना दोस्तों। चलिए अब मैं इसे पहले उलट पुलट करके अच्छी तरह से इसे क्रिस्पी करारी होने तक फ्राई कर ले रही हूँ। मेरे चैनल पे और भी ढेर सारी recipes है दोस्तों, आप लोग ज़रूर उसे भी एक बार वॉच कीजिएगा और मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। अगर आज की रेसिपी आप सभी को अच्छी लग रही होगी तो इस रेसिपी को अपने फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कहाँ-कहाँ से मेरी इस रेसिपी को आप देख रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए अब मैं यहाँ पे इस पकौड़े को उलट पुलट करके अच्छी तरह से मीडियम लो फ्लेम पे इसे फ्राई कर लूँगी दोनों साइड से। देखिए।
देख रहे हैं, अब मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ। देख रहे हैं कितना सुंदर लग रहा है ना, बहुत ही क्रिस्पी ये पकौड़ा बन करके तैयार होता है। इस करकराती ठंड में गर्मा गर्म पकौड़े ज़रूर बना करके खाइएगा, वो भी muli के। सुन रहे हैं फ्रेंड्स आवाज़? इसकी आवाज़ से ही आपको लग गया होगा कि ये कितना क्रिस्पी बन करके तैयार हुआ है। अब आप चाहें तो इसे चाय के साथ सर्व करें या फिर चटनी वगैरह के साथ भी खा सकते हैं। चलिए मैं आपको एक तोड़ करके दिखाती हूँ। देखिए इसके अंदर देखिए कितना सॉफ्टनेस है। muli के साथ साथ मैंने muli ke patte की भी रेसिपी बना दी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। चाय या चटनी के साथ आप इसे एंजॉय करें इस करकराती ठंड में, और फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ इस रेसिपी को शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर से एक आसान और नई रेसिपी के साथ। बहुत ही टेस्टी टेस्टी रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी। तब तक के लिए bye bye and take care.